प्यारे बच्चों, मैं आशीष अग्रवाल आप सभी का स्वागत करता हूँ विद्या क्लासेस में। बच्चों, आज हम 11th class में पढ़ने वाले हैं 11th class की Physics में यूनिट नंबर फोर, ठीक है। यूनिट नंबर फोर आपके आएगी बच्चों ये कार्य ऊर्जा और शक्ति, Work Energy and Power, ठीक है। ये जो बच्चे आपके होम एग्जाम जो आपका जा रहा है इस बार आपका 2023 और 24 के लेकर हम बात करते हैं बच्चों आपसे, ठीक है। तो ये जो आपके मार्क्स आएंगे निकल के इसमें से, तो बच्चों ये आपकी जो यूनिट है वो सेवन मार्क्स की है, ठीक है। और इस सेवन मार्क्स की यूनिट में बच्चों आपके केवल एक ही चैप्टर आएगा, ठीक है। चैप्टर का नाम है बच्चों यही रहेगा आपका कार्य ऊर्जा और शक्ति, ठीक है, Work Energy and Power, ठीक है। और एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग जो बच्चों आपका इस बार का नए सत्र में जो सिलेबस जा रहा है उसके अकॉर्डिंग देखें तो बच्चों आपका ये चैप्टर नंबर जाएगा फाइव, ठीक है। और ये यूनिट भी जाएगी आपकी फोर, तो Unit-4 में चैप्टर नंबर फाइव आपका रहेगा एनसीईआरटी वाली बुक के अकॉर्डिंग। और वैसे हमारे इस यूनिट में आपका एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपका जा रहा है वाला, ठीक है। तो ओवरऑल अगर आप इसको पढ़ते हैं तो बच्चों आपके जो होम एग्जाम के होते हैं उसमें से आपको इसमें सात नंबर के अराउंड का आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज आपका नया चैप्टर कार्य ऊर्जा और शक्ति। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो चैप्टर होगा कार्य ऊर्जा और शक्ति, Work Energy and Power, ठीक है। तो बच्चों आज का जो लेक्चर नंबर रहेगा बच्चों आपका इस चैप्टर का वो रहेगा आपका वन, ठीक है। Lecture number one, chapter number five और यूनिट नंबर आपकी कौन सी होगी बच्चों ये फोर्थ, ठीक है। सात नंबर के बच्चों आपके यूनिट आने वाली है, यह चैप्टर आने वाला है। तो आज बच्चों हम इसमें पढ़ने वाले हैं कार्य के बारे में, ठीक है। तो नॉर्मली हम जानते हैं बच्चों कि जब भी हम कोई वर्क करते हैं तो वर्क किस तरीके से होगा, ठीक है। हम जानते हैं कि बच्चों अगर हमारे पास में कोई मेज पे कोई कोई गुटखा रखा हुआ है, कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, उसको जब हम फोर्स लगा के धकेलते हैं तो कुछ दूरी को तय कर लेता है, यानी कि उसमें विस्थापन हो जाता है। तो उस केस में वहाँ पर जो हम काम करते हैं, मतलब जो हमने बल के माध्यम से उसको विस्थापित किया है, तो उस हिस्से पे हम ना कुछ ना कुछ हम वर्क करते हैं, कार्य करते हैं, ठीक है। जैसा आप जानते होंगे कि ये रस्सी से पानी को खींचना, तो बल के माध्यम से जब हम पानी को खींच रहे होते हैं रस्सी के माध्यम से, तो बच्चों वहां पर भी हम कार्य कर रहे होते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली क्या है कि दैनिक जीवन में मनुष्य द्वारा किए जाने वाला किसी भी प्रकार का परिश्रम जो होगा बच्चों आपका, वो क्या कहलाएगा आपका कार्य कहलाता है, ठीक है। जो भी हम बच्चों परिश्रम करते हैं, हम अपने दैनिक जीवन में अनेक प्रकार की क्रियाएं करते हैं, ठीक है। जैसे साइकिल चलाना हो गया, ठीक है, जैसे बच्चों आपका साइकिल चलाना हो गया, पढ़ना लिखना हो गया, खेत में हल चलाना हो गया, ठीक है, कुएं से खींचना हो गया, जल को खींचना हो गया, ठीक है। तो इस तरीके जो हम अपने दैनिक जीवन में क्रियाएं करते हैं वो सारी क्रियाएं बच्चों आपकी कार्य के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। इस प्रकार सभी उन सभी क्रियाओं को जिनमें बल लगाने से वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हो जाता है कार्य कहलाता है। परंतु यदि बल लगाने से, परंतु यदि कोई बल लगाने से अपने लगाने से वस्तु अपने स्थान से विस्थापित ना हो तो इसका मतलब होगा बच्चों कि वहां पर किया गया कार्य शून्य, यानी कि वहां पर आपने कोई कार्य नहीं किया है। तो कार्य बच्चों तभी होगा जब उस वस्तु में विस्थापन होगा। यदि विस्थापन बच्चों नहीं हुआ तो कार्य आपका जीरो होगा। विस्थापन जानते हैं बच्चों आप कि विस्थापन एक सदिश राशि होती है, ठीक है।
विस्थापन क्या होता है कि किसी गतिशील वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की दूरी, ठीक है, प्रारंभ कहाँ से किया और अंत कहाँ किया, उसके बीच की जो दूरी होगी, जो डिस्टेंस होगी, उससे बच्चों यहाँ पर विस्थापन कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो देखिए आगे, इसका मतलब क्या हो गया बच्चों, कार्य क्या आपका यहाँ पर कि किसी वस्तु पर बल लगाकर, किसी वस्तु पर बल लगाकर, ठीक है, किसी वस्तु पर बच्चों बल लगाकर, ठीक है, बल लगाकर वस्तु को बल की दिशा में, है ना, बल की दिशा में विस्थापित करना ही कार्य कहलाता है। यानी कि अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट पे फोर्स अप्लाई करते हैं तो अगर फोर्स जिस दिशा में आपने लगाया, जिस डायरेक्शन में आपने लगाया, उसमें विस्थापन बच्चों उसी दिशा में अगर होता है तो आपका काम होगा, यानी कि आपका कार्य होगा, ठीक है, कार्य कहलाता है। इस प्रकार, इस प्रकार <clears throat> किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्न दो बातों पर बच्चों निर्भर करता है। नंबर एक, नंबर एक निर्भर करता है बच्चों आपका कि वस्तु पर लगने वाला बल, कि बल कितना होगा। नंबर दो, वस्तु के विस्थापन पर, विस्थापन यानी कि बल की दिशा में विस्थापन कितना हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है, इन दोनों बातों बच्चों निर्भर करता है, ठीक है। तो एक तरीके से हम यहाँ पर बच्चों कह सकते हैं कि जो आपका कार्य होगा, कार्य पर आपका आएगा बच्चों बल गुना विस्थापन आएगा, और विस्थापन कहाँ आना चाहिए, विस्थापन यानी कि जो बल की दिशा में विस्थापन होगा बच्चों, हमें उसे देखना है, कंसिडर उसे करना है। जैसे एग्जांपल देखें बच्चों कि किसी व्यक्ति को ऊर्ध्वाधर ऊंचाई पर चढ़ना, है ना, घोड़े के द्वारा गाड़ी को खींचना, इंजन द्वारा, इंजन द्वारा ट्रेन खींचना इत्यादि, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बच्चों ध्यान ये रखना है कि कैसे यहाँ पर आपको काम करना होगा या कार्य आपका किया जाएगा। तो कार्य के लिए आपको ध्यान रखना है कि जो आपका विस्थापन हुआ बल की दिशा में हुआ है या नहीं हुआ है, बल की दिशा में विस्थापन बच्चों कितना हुआ है, ठीक है। इन सारी बातों पर निर्भर करता है आपका किया गया कार्य, ठीक है। यदि किसी वस्तु पर बाह्य बल लगाने पर, बाह्य बल लगाने पर वस्तु लगाए गए बल की दिशा में, लगाए गए बल की दिशा में विस्थापित हो जाए, बल की दिशा में विस्थापित हो जाए, तब कहा जाता है कि, तब कहा जाता है कि बल द्वारा, बल द्वारा वस्तु पर कार्य किया गया है। इस प्रकार किसी वस्तु पर किया गया कार्य बल तथा उसके द्वारा वस्तु के विस्थापन पर निर्भर करता है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि आपका डिस्प्लेसमेंट यानी कि आपका विस्थापन किस एंगल या किस दिशा में हो रहा है, ठीक है। सपोज किस तरीके से अभी यहाँ देख लेते हैं। चलिए बच्चों अब आगे चल लेते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पर कि अगर आपके पास में, पहले मैं यहाँ पे, जैसे आप यहाँ पे देखें बच्चों कि आपके पास में मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई एक ऑब्जेक्ट है ये वाला, ठीक है, आपके पास में यहाँ पर ये कोई एक है ना, ये वाला ऑब्जेक्ट है, आप ये देख पा रहे होंगे, ठीक है। अगर आप इस ऑब्जेक्ट को बच्चों यहाँ पे देख पा रहे हैं तो बच्चों हम इस पॉइंट को यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं कि ये आपके पास में पॉइंट ए होगा, यहाँ पे आपके पास में कोई ऑब्जेक्ट है और आपने फोर्स बच्चों लगाया इसको इस तरीके से। तो इस तरीके से लगाने का मतलब होता है कि अगर आपके पास में मान लेते हैं बच्चों कि ये कोई एक सड़क है, है ना, अब इस पर आपने कोई गाड़ी ले लेनी है बच्चों, मान लेते हैं कि आपने यहाँ पर एक गाड़ी ले ली, ठीक है। जैसे मान लो आपने यहाँ पे गाड़ी ले ली बच्चों, उसके बाद आपने क्या काम किया कि यहाँ पर जैसे आपने कोई गाड़ी ली तो आपने इस गाड़ी को किस तरीके से मेंटेन करना है, आप इसको अभी देखेंगे ध्यान से तो आपको एक गाड़ी नज़र आएगी बच्चों यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से मान लेते हैं कि हमारे पास में ये कोई ट्रक हो गया, ठीक है। अब इस ट्रक को बच्चों मान के चल लेते हैं कि यहाँ पर आपके पास में इसमें हल्का सा यहाँ पर इस तरीके से एक ये हमने हैंडल लगा दी जिससे कि हम इसको खींच पाएँ, ठीक है। और इसको हैंडल लगाने के बाद बच्चों मान लेते हैं कि आपके पास में यहाँ पर कोई एक बालक होगा, ठीक है। आपने मान लिया बच्चों यहाँ पर कि आपके पास में कोई एक बालक यहाँ पर है इस तरीके से, ठीक। और इसके हाथ में मान लेते हैं कि यहाँ पर इसका बच्चों ये वाला, ठीक है, इस तरीके से मान लेते हैं कि कोई बालक आपके सामने यहाँ पर है, ठीक है, और यहाँ पर इसके हाथ बना देते हैं, ठीक। और आप यहाँ पे एक काम करते हैं बच्चों कि एक यहाँ पर अब आप एक रस्सी को दे देते हैं यहाँ पे इसके हाथ में, इस तरीके से जब ये रस्सी जाएगी, ठीक है, तो अब ये मान लो कि आपके पास में बच्चों यहाँ पे कोई गाड़ी आ गई है। अब ये बालक जो आपका इस गाड़ी को खींचता है तो जब आगे चलेगा तो क्या गाड़ी ये आपकी इस तरीके से उठ के चली जाएगी? नहीं ना। तो गाड़ी बच्चों जो आपकी जाएगी वो गाड़ी को जो डिस्प्लेसमेंट होगा, यानी कि फोर्स आप लगा रहे हैं इस तरीके से, एफ आपने लगाया इस तरीके से, लेकिन गाड़ी बच्चों आपकी आगे की तरफ जाएगी, इस दिशा में जाएगी। तो वही केस यहाँ पर हो रहा है कि बल आपने किस एंगल से लगाया है और विस्थापन आपका किस दिशा से हुआ है। तो मान के चल लेते हैं कि हमारे पास में बच्चों गाड़ी है, ठीक है, और यहाँ पे आपने फोर्स को लगा दिया, अप्लाई कर दिया, तो लेकिन इसमें जो विस्थापन होगा बच्चों वो आगे की तरफ मान लो उठ के चला जाता है। तो विस्थापन जैसे हमने दिखा रखा डी हो गया। तो हमें जो बच्चों कार्य लेना होता है, हमें ये देखना होता है कि हमने विस्थापन की दिशा में कितना बल लगाया। तो उस केस में आपको बच्चों यहाँ पर इसके कंपोनेंट करने होंगे। जैसे इस फोर्स के आप कंपोनेंट करेंगे तो आपके दो कंपोनेंट जाएंगे, एक इसका वर्टिकल कंपोनेंट जाएगा, एक इसका बच्चों हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जाएगा, ठीक है, इस दिशा में। तो इस दिशा में बच्चों अगर आप देखते हैं तो जब उसको एक ट्रायंगल बनाएंगे तो उस केस में आपको जो क्षैतिज घटक निकल कर आएगा बच्चों आपका ये वाला, ये निकल कर आएगा आपका एफ कॉस थीटा, है ना, चूंकि क्षैतिज घटक के साथ में बच्चों कॉस आता है, और तो ये जो एफ कॉस थीटा ये आपका आगे की तरफ इसको लेके जा रहा है। हम इस वाले बल को कंसिडर नहीं करेंगे, हमको देखना है कि विस्थापन जिस दिशा में हुआ है बच्चों उस दिशा में कितना बल लग रहा है। तो उस दिशा में बल लगा है आपका एफ कॉस थीटा, ठीक है। तो किसी बल द्वारा किया गया कार्य, किसी बल द्वारा किया गया कार्य बल के विस्थापन की दिशा के अनुदिश घटक तथा विस्थापन के परिमाण के गुणनफल के बराबर होता है, जिसको बच्चों हम दिखाते हैं बच्चों यहाँ पे डब्ल्यू से, ठीक है। माना किसी वस्तु पर क्षैतिज दिशा से, क्षैतिज दिशा से यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे थीटा एंगल पर आपने कोई बल लगाया, ठीक है, बल चूंकि सदिश राशि है इसलिए इस पर बच्चों वेक्टर आ चुका है, ठीक है, और क्षैतिज दिशा में जो विस्थापन हुआ वो डी हुआ, तो विस्थापन बच्चों आपकी सदिश राशि इसलिए यहाँ पर आपका वेक्टर आ गया, जैसे हम डायग्राम में दिखा चुके हैं। तो बल का जो क्षैतिज घटक होगा बच्चों क्या हो जाएगा आपका एफ कॉस थीटा। तो कृत कार्य क्या होगा, विस्थापन की दिशा में बल का घटक, कि विस्थापन, अगर बच्चों विस्थापन आपका इस तरीके से हो रहा होता तो फिर हम बल यही लेके चलते कि बल का परिमाण कितना होगा, है ना, लेकिन विस्थापन हुआ आगे, बल लगाया आपने उस तरीके से, यानी कि आपने एक एंगल पर जनरेट किया ना, तो आपको देखना है कि जिस दिशा में आपका विस्थापन हो उस दिशा में कितना बल लगेगा। तो वहां लग रहा है बच्चों आपका एफ कॉस थीटा, ठीक है, तो इसलिए एफ कॉस थीटा इंटू विस्थापन आपका आ जाएगा स्मॉल डी। तो जैसे इसको सॉल्व आउट करेंगे तो आपको वैल्यू बच्चों निकल कर आ जाएगी यहाँ पे, आप इसको जानते होंगे, पढ़ा होगा आपने बच्चों ये वाला कितना आ जाएगा, डब्लू बराबर वेक्टर एफ डॉट डी, ठीक है, डब्लू बराबर वेक्टर एफ डॉट डी निकल कर जाएगा। और ये बच्चों आपका एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, एक कैसी क्वांटिटी बच्चों आपकी ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो आपको बात समझ में आ रही है बच्चों यहाँ पे। इस प्रकार किसी बल द्वारा वस्तु पर किया गया, इस प्रकार किसी वस्तु पर किया गया कार्य बल तथा वस्तु के विस्थापन के बच्चों स्केलर गुणनफल, यानी कि हम इसको स्केलर गुणनफल भी कह सकते हैं बच्चों या बिंदु गुणनफल भी कह सकते हैं, के बराबर आपका होता है। ये आप पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर में, जब हम आपको पढ़ा रहे थे बच्चों समतल में गति वाला जो आपको चैप्टर पढ़ाया था, चैप्टर नंबर थर्ड पढ़ाया था आपको, उसमें आपको बता चुके हैं कि स्केलर गुणनफल बच्चों आपका क्या होता है, ठीक है। बात क्लियर हो पा रही है? तो चलिए बच्चों अब आगे चल लेते हैं। अब आगे अगर देख लेते हैं कि बल अगर आपका नियत हो जाए कि एक नियत बल द्वारा कृत कार्य की कैसे होगा, तो उसमें बच्चों पहला पार्ट आपका ये कहता है, आपका ध्यान देंगे कि कार्य की गणना करनी है जब बल एवं विस्थापन दोनों एक ही दिशा में हो, ठीक है। तो जैसा आप यहाँ बच्चों देख पा रहे होंगे हमारे पास में एक ऑब्जेक्ट है ये वाला, ठीक है, इसको हमने मान लिया कि पॉइंट ए पर है, आपने फोर्स इसको अप्लाई किया, ठीक है, फोर्स अप्लाई किया तो ये ऑब्जेक्ट आपका इस पॉइंट पर आ गया, यानी कि पॉइंट बी पर आ गया, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ बच्चों आपका एस हो रहा है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि इसमें कितना कार्य होगा तो बहुत सिंपल है, इसमें कार्य आपका हो जाएगा डब्ल्यू बराबर एफ डॉट एस, है ना। चूंकि ये सदिश राशियां हैं इसलिए जब इस पर लगाएंगे तो यहाँ पे वेक्टर लगा सकते हैं कि इस पर आपने वेक्टर लगा दिया प्लस आपने इस पर वेक्टर लगा दिया, ठीक है। चूंकि दोनों सदिश राशियां हैं और जब बच्चों इसको खोला जाएगा तो आपको खुल जाएगा ये वाला डब्ल्यू बराबर एफ कॉस थीटा। चूंकि जब दोनों एक ही दिशा में होंगे बच्चों, यानी कि बल और विस्थापन जब एक ही दिशा में हो रहा है, यहाँ पे बच्चों आपका ये एस जाएगा, एक ही दिशा में हो रहा है तो उसका मतलब दोनों समांतर होंगे, समांतर होंगे तो थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होगी और बच्चों कोस जीरो डिग्री की वैल्यू होती है वन, ठीक है। तो जैसे कोस जीरो की वैल्यू वन होती है तो यहाँ पुट करेंगे तो आपका आ जाएगा डब्ल्यू बराबर एफ एस आ जाएगा। बात समझ में आ रही बच्चों आपके? तो इस तरीके से वैल्यू आपकी निकल के यहाँ पर आ जाती है। क्लियर बात है? चलिए अगर ये बात आपको समझ में आ गई तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि माना यहाँ पर आपके पास में ए स्थिति से कोई भी वस्तु आपकी बी स्थिति तक विस्थापित हो जाती है, जैसा आपको भी यहाँ पर लिख दिया हमने, चित्र में दिखा रखा है आपका। तब आरोपित बल द्वारा जो क्या कार्य होगा बच्चों आपका W बराबर एफ डॉट एस हो जाएगा, ठीक है। चूंकि कार्य पे नहीं आएगा, कार्य बच्चों आपकी अदिश राशि होती है, उसको खोला जाएगा तो सिंपली आपका निकल के जाएगा W बराबर एफ एस, ठीक है। तो कार्य जो होगा बच्चों आपका बल गुना बल की दिशा में उत्पन्न विस्थापन होगा, ठीक है। तो उस तरीके से आप इसको देख पाएंगे अगर आपका बच्चों बल कांस्टेंट है तो, ठीक है। नंबर दो, कार्य की गणना करनी है, है ना, जब बल, जब बल विस्थापन से, विस्थापन से बच्चों थीटा कोण पर हो, ठीक है। तो जब थीटा कोण पर होगा तो बच्चों इस तरीके से देख लेते हैं कि अगर मान लो हमारे पास में ऑब्जेक्ट ए है ये वाला, ठीक है, और हमने इस पे फोर्स अप्लाई किया इस तरीके से यहाँ पर, तो जब बच्चों हमने फोर्स यहाँ पर अप्लाई किया तो आपको बच्चों यहाँ पर इसके घटक देखने होंगे कि यहाँ पर इसकी वैल्यू घटक कितने निकल के आते हैं। तो जैसे यहाँ निकालते हैं बच्चों, आप ये निकालेंगे, ये आपका होगा हॉरिजॉन्टल, अब यह होगा बच्चों आपका वर्टिकल होगा आपका, ठीक है, और ये वाला आपका घटक जाएगा आपका हॉरिजॉन्टल, ठीक है। क्योंकि आपका जो विस्थापन हो रहा है बच्चों वो हॉरिजॉन्टल हो रहा है, यानी कि क्षैतिज हो रहा है, तो इसलिए इस बल का जो परिमाण जाएगा वो क्षैतिज घटक जाएगा और क्षैतिज के साथ बच्चों एफ कोस थीटा यानी कि क्षैतिज घटक आपका बनेगा बच्चों एफ कोस थीटा, यानी कि ये वाला जो फोर्स है ये वाला फोर्स इसको आगे की तरफ लेके जाने की कोशिश कर रहा है, यानी कि इसको आगे की तरफ लेके जाता है। पॉइंट बी पर इसको अगर मान के चल लेते हैं, यहाँ पे पॉइंट बी पर इसको बच्चों मान के चल लेते हैं, यहाँ पे इस तरीके से ये आपका जा रहा है। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं बच्चों, यदि वस्तु का विस्थापन जो है बल की दिशा में ना हो, बल की दिशा में ना हो तथा वस्तु का विस्थापन बल की दिशा से, बल की दिशा से थीटा कोण बनाए तो एफ वेक्टर एफ यानी कि बल द्वारा किया गया जो कार्य होगा बच्चों क्या होगा, विस्थापन की दिशा में बल का घटक कितना होगा, कि जिधर विस्थापन हो रहा है वहां पर बल कितना आपका काम कर रहा है, ठीक है, और विस्थापन का परिमाण कितना होगा। तो यहाँ पे घटक काम कितना कर रहा है बच्चों, एफ कोस थीटा काम कर रहा है। विस्थापन कितना हुआ बच्चों आपका, एस हो गया। तो उसको सॉल्व आउट करेंगे तो एफ एस कोस थीटा जाएगा, यानी कि यहाँ पे वैल्यू आपकी जो डिपेंड करेगी बच्चों कि थीटा पे डिपेंड करेगी, थीटा की वैल्यू आपकी है कितनी, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपका बच्चों फॉर्मूला आ जाता है ये वाला, कौन सा वाला, इस तरीके से आपकी वैल्यू निकल के जाती है डब्ल्यू बराबर एफ डॉट एस, ठीक है। मात्रक बच्चों इसका जूल ही रहेगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बल सदिश राशि, विस्थापन सदिश राशि, दोनों के गुणनफल से आपको मिलती है अदिश राशि कार्य। तो आपके बच्चों याद होगा जब हम चैप्टर नंबर थर्ड पढ़ा रहे थे उसमें आपको बताया गया था कि जब ही मतलब जब दो सदिश राशियों के गुणनफल से प्राप्त राशि एक अदिश राशि होती है तो उसे दो सदिशों का अदिश गुणनफल कहते हैं या स्केलर गुणनफल कहते हैं या बिंदु गुणनफल कहते हैं, ठीक है। तो कैसा कार्य एक राशि है बच्चों आपकी, कार्य आपकी एक अदिश राशि है, ठीक है। तो देखिए बच्चों अब आगे, कार्य अगर आपकी अदिश राशि है तो धनात्मक कार्य, कार्य बच्चों आपका पॉजिटिव हो सकता है, कार्य बच्चों आपका नेगेटिव हो सकता है और कार्य आपका बच्चों शून्य भी हो सकता है। तो पहले पॉजिटिव कार्य देख लेते हैं कि कार्य कैसे होगा। ध्यान देंगे, यदि किसी वस्तु पर लगाए गए बल का घटक व विस्थापन दोनों एक ही दिशा में हो, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बच्चों आपके पास में कोई ऑब्जेक्ट है, विस्थापन इसमें ऐसे हो रहा है आगे, फोर्स आपने इस तरीके से अप्लाई किया, तो यहाँ जो बच्चों एंगल जनरेट होगा उसकी वैल्यू हंड्रेड परसेंट जीरो से ज़्यादा होगी, है ना। हम कह सकते हैं बच्चों कि जीरो से जीरो से ज़्यादा होगी, ठीक है, और नब्बे डिग्री से कम रहेगी, यानी कि न्यून कोण बनाएगा। तो जब भी थीटा की वैल्यू जीरो से ज़्यादा या जीरो हो या नब्बे हो, नब्बे से कम हो, ठीक है, तो वो हमेशा बच्चों आपका जो कार्य होगा वो कैसा होगा, कार्य आपका बच्चों बन जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। कैसा होगा, पॉजिटिव होगा यदि आपका न्यून कोण बनाता है, ठीक है। धनात्मक कार्य दर्शाता है कि बाह्य बल पिंड की गति का समर्थन कर रहा है, ठीक है, इस तरीके से।
उदाहरण, यदि कोई व्यक्ति किसी पिंड को पृथ्वी की सतह से ऊपर उठाता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य पॉजिटिव होगा, धनात्मक होगा। गुरुत्व के अंतर्गत मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु द्वारा किया गया कार्य भी बच्चों पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि व्यक्ति द्वारा उठाया गया जो भार होगा, है ना, तो यहाँ पे कार्य आपका पॉजिटिव जाएगा। और दूसरा यहाँ पे आप देख रहे हो गुरुत्व के अधीन जो जा रहा होगा वो नीचे की तरफ जा रहा होगा, तब भी आपका कार्य बच्चों पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, अब आगे चल लेते हैं। <clears throat> आगे कहता है बच्चों आपका नेगेटिव, है ना। या देखिए आपका मतलब क्या है कि अगर गति आपके आगे की तरफ हो रही है और आप उसका फोर्स पीछे की तरफ लगा देते हैं, देन उस केस में आपकी थीटा की वैल्यू बच्चों इंक्रीज हो जाती है और थीटा की वैल्यू बच्चों आपकी बन जाती है कितनी, अगर थीटा का मान आपका 90 से ज़्यादा और 180 से बच्चों कम हो। ठीक है, यदि किसी वस्तु पर बच्चों ध्यान देंगे यहाँ पे लगने वाला बल या बल का घटक विस्थापन के विपरीत हो, यानी कि गति आपकी आगे हो रही हो और यहाँ पे जो आपका एंगल हो इस तरीके से उसको रोकने का प्रयास कर रहा हो, ठीक है, तो उस केस में इसका जो घटक होगा बच्चों, घटक जो वैल्यू इसकी निकालेंगे बच्चों इस तरीके से निकालेंगे कि जब इसको घटक करेंगे तो आप इसका पहला घटक ये वाला जाएगा, है ना, और दूसरा घटक बच्चों आपका इस दिशा में जाएगा यहाँ पर, जो आपका विपरीत हो जाएगा। गति आपकी आगे की तरफ हो रही है, विस्थापन आपका पीछे की तरफ हो रहा है, ठीक है, चूंकि यहाँ पर बच्चों आपका एंगल इंक्रीज हो चुका है ना, ये वाला, इस तरीके से एंगल आपका इंक्रीज हो चुका है, ठीक है। तो अगर यहाँ तक बात बच्चों क्लियर हो पा रही है तो विपरीत हो तो किया गया कार्य बच्चों को कैसा होगा, नेगेटिव होगा। अर्थात यदि बल एवं विस्थापन के बीच बना कोण कैसा हो बच्चों आपका, अधिक कोण हो, तो बल द्वारा किया गया कार्य कैसा होगा आपका, नेगेटिव होगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। नेगेटिव कार्य दर्शाता है कि बाह्य बल पिंड की गति का विरोध करता है, यानी कि उसको रोकने का बच्चों प्रयास कर रहा है। जैसे यदि कोई व्यक्ति किसी पिंड को पृथ्वी की सतह से ऊपर उठाता है तो गुरुत्वीय बल द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होगा, जो गुरुत्वीय बल होगा। जैसे अगर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे लिफ्टिंग करते समय इसको ऊपर की तरफ उठा रहा है तो गुरुत्वीय बल आपका नीचे की तरफ काम कर रहा है, विस्थापन आपका ऊपर की तरफ हो रहा है, तो उस केस में यहाँ पे क्या होगा बच्चों, कार्य आपका नेगेटिव होगा। किसी अनंत यानी कि जो आपका तिरछा एक तल होगा, तल पर सरकते हुए पिंड का घर्षण बल द्वारा किया गया कार्य नेगेटिव होगा, क्योंकि घर्षण बल हमेशा बच्चों गति के विपरीत दिशा में कार्य करता है। जैसे आपका ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आ रहा होगा तो घर्षण बल हमेशा इसकी गति के विपरीत कार्य करता है, तो यानी घर्षण बल के माध्यम से इस ऑब्जेक्ट पे यानी कि इस वस्तु पे जो किया गया कार्य होगा बच्चों वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। ठीक है, चलिए <clears throat> यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं बच्चों, शून्य कार्य। शून्य कार्य क्या कब होगा कि जब आप कोई सी वस्तु पे बल लगाएं, है ना, लेकिन उसमें विस्थापन ना हो, वो अपनी जगह पे स्थिर रहे, रुका रहे, ठीक है। जब विस्थापन जीरो होगा बच्चों तो उस केस में हमारा कोई कार्य यहाँ पर नहीं होगा। जैसा हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक, एक व्यक्ति है और हमारे पास में यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, हम इस पर फोर्स अप्लाई करते हैं। फोर्स आप देख रहे होंगे इस दिशा में हमने फोर्स को लगाया, लेकिन ये हिल नहीं पाया अपनी जगह से। जब ये हिल नहीं पाया, हिला नहीं, तो उसमें कोई विस्थापन हुआ नहीं। तो जब बच्चों इसके अंदर विस्थापन हो गया जीरो, तो इसका मतलब किया गया कार्य कितना होगा, शून्य होगा। निम्न तीन स्थितियों में किया गया कार्य शून्य होता है। नंबर एक, यदि वस्तु का विस्थापन शून्य हो, है ना, यदि कोई पिंड, यदि कोई व्यक्ति किसी भारी पिंड को विस्थापित करने का प्रयास करे परंतु पिंड विस्थापित ना हो, उसके द्वारा किया गया कार्य बच्चों कैसा होगा, शून्य होगा, ठीक है। यदि विस्थापन ही नहीं हो रहा, हम बल लगा रहे, ठीक है, लेकिन उसमें विस्थापन नहीं हो तो बच्चों कैसा होगा, कार्य शून्य होगा, ठीक है, चूंकि एस की वैल्यू यहाँ पर जीरो है हमारी। दूसरा क्या है, यदि पिंड पर लगाने वाला, लगने वाला बल शून्य हो जाए, ठीक है, यदि हम किसी ऑब्जेक्ट पर बल ही नहीं लगाए तो काम कहाँ से करेंगे, ठीक है। किसी चिकनी क्षैतिज मेज पर गतिमान पिंड पर कोई क्षैतिज बल कार्य नहीं करता था, क्योंकि घर्षण बल का घर्षण बल नहीं है, जबकि पिंड पर विस्थापन काफी अधिक हो सकता है, है ना। जैसे आपका चिकना तल होगा वहाँ पर कोई बल तो आप लगा नहीं रहे, वो अपना अपने नीचे की तरफ आने लग रहा है, ठीक है, क्योंकि घर्षण बल वहाँ पे कम काम कर रहा है बच्चों आपका। तो यदि आपने किसी ऑब्जेक्ट पर कोई बल नहीं लगाया तब भी आपका कार्य क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तीसरा क्या होगा, यदि आरोपित बल विस्थापन के परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो, यानी कि अगर आपके ये परपेंडिकुलर हैं, अगर आपके बच्चों ये परपेंडिकुलर हैं, देन उस केस में आपका कार्य क्या होगा, जीरो होगा। क्यों होगा जीरो, क्योंकि आप जानते हैं कि जो आपका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला बच्चों आपसे ये कहता है कि W बराबर आपका होता है F डॉट S होता है। इसको जब खोलते हैं बच्चों तो F S कॉस थीटा निकल के आता है, और थीटा की वैल्यू बच्चों जैसे ही हम 90 रखते हैं तो हम जानते हैं कि कॉस 90 डिग्री की वैल्यू आपकी जीरो होती है। और जब यहाँ बच्चों रखेंगे जीरो तो एफ एस इंटू में जीरो हो जाएगा, इसका मतलब बच्चों आपका किया गया कार्य जीरो हो जाएगा। तो यदि आपका बल और विस्थापन एक दूसरे के बच्चों परपेंडिकुलर हैं, देन उस केस में किया गया कार्य बच्चों आपका क्या होगा, शून्य, शून्य होगा। जैसे यदि एक कुली अपने सिर पर सामान रखकर क्षैतिज दिशा में चलता है तो उसके गुरुत्व के विरुद्ध किया गया कार्य बच्चों शून्य होगा। क्योंकि आप देख लेते हैं बच्चों यहाँ पे, जैसे मान लो आपका कोई ये है ना, कोई आपका ये कुली, अब जैसे मान लो कोई गोली आपका है, ये अपने सिर पे बॉल्स रख लेते हैं, है ना। अब इसका मान लेते हैं कि जिसका जो वजन होगा वो एम होगा, ग्रेविटी की वजह से इसका जो काम करता है फोर्स गुरुत्व के माध्यम से वो नीचे की तरफ काम करेगा, लेकिन विस्थापन इसका बच्चों आगे की तरफ हो रहा है। तो अब अगर यहाँ पे देखेंगे एंगल आपका थीटा की वैल्यू कितनी बन जाएगी, उस केस में 90 डिग्री बन जाएगी ना। तो यहाँ पर जो किया गया कार्य होगा बच्चों आपका वो शून्य होगा, ठीक है। आपको यहाँ तक बात क्लियर हो पा रही होंगी कि किया गया कार्य शून्य किस तरीके से होगा। यदि बल और विस्थापन बच्चों एक दूसरे के आपके परपेंडिकुलर है, लंबवत हैं, देन उस केस में किया गया कार्य आपका शून्य होगा, ठीक है। ये बल बच्चों कार्य और का विमीय सूत्र है। तो एक दो कार्य आप जानते हैं कि बल गुना विस्थापन होता है, तो बल की विमा क्या आती है बच्चों, M L T minus two, है ना, विस्थापन की आपकी एल होती है। तो सॉल्व आउट करेंगे बच्चों तो आपकी इसकी विमा निकल के आ जाती है, क्या निकल के आ जाती है बच्चों, एम एल टू टी की पावर माइनस के टू, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देंगे तो ये बच्चों आपकी माइनस के टू है, ठीक है, माइनस के आपकी विमा बच्चों आपकी माइनस के टू हो जाएगी, ठीक है। अब अगर देखें बच्चों यहाँ पे अर्ग और जूल में संबंध, तो जो बच्चों आपका अर्ग मात्रक होता है बच्चों आपका ये सी जी एस पद्धति में होता है, सी जी एस, और ये जो जूल होता है बच्चों आपका एक तो एम के एस में कह सकते हैं इसको, या ऐसा ही पद्धति में इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो एक जूल जो होता है बच्चों आपका क्या होता है, एक न्यूटन इंटू वन मीटर, है ना, यानी कि एक न्यूटन का फोर्स अगर आप किसी वस्तु पर लगाते हैं और, और एक मीटर का विस्थापन होता है, देन उस केस में बच्चों यहाँ पे जो किया गया कार्य होगा वो एक जूल होगा। जबकि आप जानते हैं कि न्यूटन में कितने डाइन होते हैं, सौ डाइन, मतलब दस के पावर पाँच डाइन होते हैं। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, दस की पावर दो। तो टोटल अगर देखें तो दस के पावर सात डाइन सेंटीमीटर आ जाएगा। या इसको बच्चों हम सीधा सीधा अर्ग पढ़ लेते हैं। तो हम कह सकते हैं बच्चों आपको कि एक जूल कार्य दस की पावर सात अर्ग के समतुल्य यानी कि बराबर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे चल लेते हैं बच्चों। <clears throat> जैसा आपके सामने बच्चों क्वेश्चन आया, क्वेश्चन क्या कहता है कि एक कण पर बल लगाया है ना, तो बल आपका बच्चों सदिश फॉर्म में दे रखा है, तो फोर आई कैप दिया है, जे कैप दिया है, प्लस के थ्री के कैप दिया है। के अंतर्गत आर वन आपको दे रखा है, स्थिति आपको दे रखी है, वेक्टर आर वन आपको दिया बच्चों थ्री आई कैप दे रखा है, प्लस के टू जे कैप दे रखा है, माइनस के सिक्स के कैप दे रखा है, ठीक है। और बच्चों आपको are to दे रखा है, fourteen I cap plus के थर्टीन जे कैप प्लस के के कैप। तो आपको सबसे पहले बच्चों आपको विस्थापन निकालना है। तो विस्थापन क्या होगा, विस्थापन यानी कि अगर हम इसको एस कहते हैं तो आपका हो जाएगा बच्चों आर टू माइनस के आर वन निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए कैसे इसको सोल्व करेंगे बच्चों, पहले वैल्यू रखेंगे are to की, तो फोर्टीन आई कैप बच्चों प्लस के तेरह जे कैप प्लस के के कैप, है ना। फिर माइनस लगाएंगे थ्री आई कैप प्लस के टू जे कैप माइनस के सिक्स के कैप लगाएंगे। अब यहाँ पे बच्चों उसको ऐसे लिख देंगे फोर्टीन आई कैप प्लस के तेरह जे कैप प्लस के के कैप माइनस के three I cap plus minus minus हो जाएगा माइनस के two J cap minus minus बच्चों प्लस हो जाएगा सिक्स के कैप, ठीक है। अब ध्यान देंगे बच्चों, इसको इसमें देखेंगे तो चौदह में से तीन जाएंगे बच्चों, ग्यारह बचेंगे, ठीक है। चौदह तेरह में से तेरह में से दो जाएंगे बच्चों प्लस के ग्यारह बचेंगे, ग्यारह जे कैप और एक और छः प्लस के सात हो जाएंगे, सात के कैप। तो ये आपका बच्चों विस्थापन हो जाएगा, ठीक है। क्या निकल के आया बच्चों आपका, ये विस्थापन निकल कर आया। तो जब ये विस्थापन निकल के आ चुका है बच्चों, तो आप देखिए कितना कार्य आप निकालेंगे। तो कार्य अगर आपको निकालना है तो W बराबर आपका लगाएंगे बच्चों वेक्टर F डॉट S लगाएंगे, और यहाँ पे बच्चों वैल्यू पुट करेंगे। पहले F की वैल्यू लिखेंगे यहाँ पे फोर आई कैप प्लस के जे कैप प्लस के थ्री के कैप डॉट लगाएंगे, फिर नीचे लिखेंगे बच्चों आपकी ग्यारह आई कैप प्लस के ग्यारह जे कैप प्लस के सेवन के कैप, ठीक है। अब बच्चों आई की आई वाले में करेंगे, जे की जे वाले में करेंगे, के की के वाले में करेंगे। तो ग्यारह चौक चवालीस प्लस के वन इंटू इलेवन तो इलेवन आ जाएगा, प्लस सात तिया इक्कीस, ठीक है। तो आप देखेंगे चवालीस और ग्यारह पचपन और इक्कीस कितना हो गया बच्चों, छिहत्तर जूल हो गया, सेवेंटी सिक्स। तो ये बच्चों इस क्वेश्चन का आपका आंसर है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बच्चों ये सवाल करना है। चलिए अब आगे चलते हैं। ये कहता है एक वस्तु पचास न्यूटन का बल एफ देती है बच्चों आपको पचास न्यूटन का फोर्स आपने लगाया, ठीक है। लगाने पर वस्तु बल की दिशा में, बल की दिशा से थीटा आपको दे दिया बच्चों यहाँ पे सिक्सटी डिग्री का कोण बनाते हुए बीस मीटर का विस्थापन है। इस पर आपको दे दिया बच्चों बीस मीटर का विस्थापन या विस्थापित हो जाती है, तो आपको W निकालना है। फॉर्मूला आप लगाएंगे W बराबर बच्चों F S cos theta. F की वैल्यू कितनी है पचास है, एस की वैल्यू कितनी है बच्चों बीस है, और कॉस की वैल्यू कितनी देखिए कि बच्चों कॉस सिक्सटी डिग्री है ना। तो यहाँ पे कितना आएगा पचास गुना बीस गुना साठ, साठ को साठ की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों एक बटे दो। इससे काटेंगे दस बार, पचास के दस में गुना करेंगे कितना आएगा बच्चों पाँच सौ जूल निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व आउट करेंगे, ठीक है।
आगे देख लेते हैं बच्चों, आगे क्या कहता है आपसे, ये कहता है कि यदि मतलब कोई पिंड पाँच न्यूटन के अचल बल एफ देती है आपको बच्चों, पाँच न्यूटन के अचल बल के यानी कांस्टेंट फोर्स आपका बल के प्रभाव से सरल रेखा में एस बराबर आपको बोल दिया कि 10 मीटर की दूरी तय कर लेता है। यदि कृत कार्य आपका बच्चों 25 जूल हो जाता है तो पिंड की गति की दिशा में किस कोण पर, थीटा आपसे पूछ लिया, बल कार्य कर रहा होगा, ठीक है। तो अब अगर आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं W बराबर बच्चों एफ एस कॉस थीटा, तो अब यहाँ से हमको कॉस निकालना है, ठीक है। तो देखिए cos theta is equal to आपका जाएगा W अपॉन में एफ इंटू एस। डब्ल्यू की वैल्यू बच्चों 25 हो गया है ना, एफ की वैल्यू 5 हो गया और ये 10 हो गया, ठीक है। पाँच दूनी पाँच पंजे पच्चीस, पाँच से काटा दो बार कट जाएगा तो एक बटे दो आ गया। और कॉस की टेबल में एक बटे दो किसकी वैल्यू होती है बच्चों, कॉस की टेबल में कॉस 60 डिग्री की वैल्यू होती है। देन यहाँ से थीटा कितना आ गया बच्चों आपका 60 डिग्री आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से थीटा की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों आपकी 60 डिग्री, ठीक है। तो चलिए बच्चों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ में। आज के लिए धन्यवाद, हैप्पी लर्निंग।